राज्य सरकार घरों से बेकार पड़े सामान को एकत्रित कर जरूरतमंदों को मुफ्त में बांटेगी। इसके लिए कपड़ा बैंक, किताब बैंक और खिलौना बैंक खोले गए। ये विशेष अभियान 20 मई से 5 जून तक चलाया जा रहा है। 11 नगर निगमों में ना थ्रो ना थ्रो ट्रिपल आर सेंटर स्थापित किए जाएंगे। इसके माध्यम से इन सामानों को एकत्र कर लोगों में बांटा जाएगा। नगर निकाय विभिन्न माध्यमों से आमजन को जागरूक करने का प्रयास भी कर रहा है। इसको लेकर निदेशक नगर निकाय नेहा शर्मा ने दूरदर्शन से खास बात की। हमारे साथ इस समय निदेशक नगर निकाय उत्तर प्रदेश नेहा शर्मा जी हैं। हम लगातार ट्रिपल आर के बारे में सुन रहे हैं जो वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर है, इसके बारे में क्या कुछ कहेंगी?
देखिए, ये एक अभियान जो है वो लगातार चल रहा है और ट्रिपल आर का जो कॉन्सेप्ट है वो रिफ्यूज़, रिड्यूस और रिसाइकल पर आधारित है। इससे हम एक संदेश ये भी देना चाहते हैं लोगों को कि जो प्रोडक्ट्स वो कहीं कचरे में फेंक देते हैं उसको अगर अलग-अलग करके, जैसे कपड़ा है, पुराने जूते चप्पल हैं, पुराना कोई मैट्रेस है, उसको हमारे आर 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 सेंटर्स जो बने हुए हैं नगर निगमों में, हर निकाय में, वहाँ पर उन सेंटर्स में उपलब्ध कराएं। उनकी रिसाइकलेबिलिटी बनती है तो शायद वो कोई कमज़ोर वर्ग का कोई व्यक्ति हो जिसको इस चीज़ की आवश्यकता हो, वो उस तक पहुँच सके। उसको रिसाइकलेबिलिटी के फॉर्म में कई स्टार्टअप्स, कई यूथ जो है वो हमारे बीच साथ जुड़ा हुआ है, तो उनको भी एनकरेजमेंट इस पूरे अभियान के साथ मिलेगा और साथ-साथ में कूड़ा जो है उसके निस्तारण की जो प्रक्रिया है वो भी और साइंटिफिक होगी।
एक जो बेहद महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि इसके बारे में लोगों को इतनी जानकारी नहीं है और अगर हम जागरूकता की बात करें तो उसको लेकर क्या कुछ किया जा रहा है?
जन जागरूकता में आ, सबसे पहले तो हम, हम लोग आपके माध्यम से भी चाहेंगे कि लोगों के बीच में इस मैसेज का प्रसारण अच्छी तरह से हो और मीडिया का बहुत महत्वपूर्ण रोल है। आ, लेकिन आ, साथ ही साथ में नगर निगमों में एक आर आर ऑन व्हील्स करके भी जो हर जगह चलाया जाता है, announcement system, public announcement system के साथ में जो व्हीकल है उसके माध्यम से हम लोग प्रसारण कर रहे हैं। साथ साथ में हमारा नगर विकास विभाग का एक टोल फ्री नंबर भी है पंद्रह तैंतीस, जो शिकायतों के निवारण के साथ साथ इस तरीके की जानकारियों को देने के लिए भी सक्षम है। उस नंबर से भी इसकी जानकारी प्राप्त की जा सकती है।